वेलकम टू माई चैनल एंजे पिलेनेट आज हम दोस्तों कच्चे केले की पोश्टिक सबजी बनाने जा रहे हैं केले में परचूर मात्रा में आहरान होता है था अन्य और पोश्टिक तत्व भी होते हैं अब हम कच्चे केले को छील कर अच्छे से साफ करके दोकर केले को छोट-छोटे पिसिस में कट कर लेंगे मैंने यहाँ पर केले को छोट-छोटे पिसिस में कट किया है आप जिस भी सेप में कट करना चाहिए उस सेप में कर सकते हैं राउंड सेप में या और अन्य सेप में अब हमने तीन-चार केले को कट कर लिया है मैं तीन-चार केले की सबजी बनाने जा रही हूं आप जितनी बनानी हूं उतनी क्वांटिटी ले सकते हैं अब दोस्तों चलते हैं और अन्य सामगरी की तरफ जो हम इस सबजी में एड़ करेंगे अब एक प्याज को बारीक काट लेंगे या चोप कर लेंगे दो-तीन कली लेस्टन के लिएंगे उसे बारीक काट लेंगे एक टमाटर लेंगे इसमें मैंने एक हरी मिर्च, दो-तीन कडी पत्ते और एक छोटा टूड़ा अदरक का साथ में पीस लिया है आप ग्रेट भी कर सकते हैं बारीक अब हम गैस की तरफ चलते हैं गैस उन करेंगे उस पर एक पैन रखेंगे पैन में ओल डालकर 1F Tsp. जीरा एड़ करेंगे, अब इन्हें golden brown होने ड़ेंगे, अब यह golden brown हो गए हैं, तो अब इसमें हम कती हुई या साची हुई प्याज आड़ करेंगे, इसे सूटे करते रहेंगे, अब हम प्याज हमारी सोटे हो गई है अब इसमें 2-3 कली जो लशन की काटके रखे थी वो एड़ करेंगे आप लशन को इसकिप भी कर सकते हैं अब इसमें टमाटर का जो हमारा पेश्ट था उसे मिक्स करेंगे अब इसे अच्छे से सोटे करेंगे अब हाफ टी स्पून हल्दी पावडर एड़ करेंगे हाफ टी स्पून रलाल मिच पावडर एड़ करेंगे हाफ टी स्पून कोरियंडर पावडर एड़ करेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाल एड़ करेंगे अब हाफ टीश्पून मैगी मिसाला आड़ करेंगे अब इस सामगरी को मिक्स कर लेंगे थोड़ी दिर स्टोटे करेंगे अब इसमें हम एक बड़ा चमच पानी आड़ करके इस पेस्ट को मिक्स करते रहेंगे अब हमारा पैन किनारे मसाला किनारे छोड़ने लगा है अब हम इसमें केले के पीसिस एड़ कर देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे मसालो को केले में हमने केले को मिक्स कर दिया है मसाले में यह हमारे केले मसाले में मिक्स हो गया है अब हम उपर से टेस्ट के अनुसार नमक एड़ करेंगे और फिर दुबारा से सबजी को मिक्स करेंगे अब हमारी यह सबजी मिक्स हो गई है गैस की फ्लेम लो रखेंगे और लो पर ही इसे ढखकर पांच मिन्ट के लिए पकने देगे अब यह हमारी सबजी तयार हो गई है अब इसे सर्व करेंगे मैंने इसे कड़ी पत्ते को बारिक काट काटकर उससे गार्निस किया है सबजी को केलेगी आप धनिया पाउडर से भी या धनिया बारिक कटा हुआ है तो उससे गार्निस कर सकते हैं उपर से थोड़ी लालमित पाउडर भी स्प्रिंकल कर सकते हैं मैंने इसे कड़ी पत्ते इसको बारिक काट काटकर उससे गार्निस किया है यह हमारी केले की सबजी तयार हो गई है आप इसे किसी भी तरहा खा सकते हैं रोटी के साथ प्राठी के साथ या इसके भरकर सेंट्विच भी बना सकते हैं जैसे भी आप एंज्वी करें एंज्वी कर सकते हैं अगर फ्रेंड्स आपको यह मेरी रेस्पी अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल एंज्वी प्लेनेट को सब्सक्राइब करना मत भूले थैंक यू